Hello friends, welcome to PES and this is Varun Mahajan. तो चलिए uh, देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक इरिगेशन। ठीक है, अब जे एंड के की इरिगेशन देखेंगे या फिर आप ये भी चीज़ बोल सकते हो कि हम uh, Jammu & Kashmir की एग्रीकल्चर के बारे में डिस्कस करेंगे। बट इसके बारे में पढ़ने से पहले मैं आपको एक ओवरव्यू देना चाहता हूँ कि इस पूरे वीडियो लेक्चर में हम क्या-क्या जो है वो डिस्कस करेंगे। ठीक है, एक बार देख लेते हैं क्या-क्या हम इस लेक्चर में जो है वो डिस्कस करेंगे। देखो, पहले तो हम देखेंगे इरिगेशन की हल्की सी डेफिनेशन देखेंगे कि इरिगेशन बोलते किसको हैं। फिर हम ये देखेंगे कि हमारे यहाँ पे इरिगेशन जो है वो कौन सी की जाती है। Canal Irrigation होती है, Well Irrigation होती है, Tank Irrigation होती है। यानी कि कैनाल्स के थ्रू वाटर की सप्लाई दी जाती है, वाटर प्रोवाइड किया जाता है प्लांट्स को, क्रॉप्स को। ठीक है, वेल्स के थ्रू दिया जाता है और टैंक्स के थ्रू दिया जाता है। ठीक है, अच्छा, फिर उसके बाद हम देखेंगे कि Canal Irrigation जो है, मैंने आपको आ, ये I think पहले भी लेक्चर में बताया था कि हमारी जो Canal Irrigation जो है, जब मैंने आपसे थोड़ा बहुत हम पीछे डिस्कस किया था, वहाँ पे मैंने यही चीज़ बोली थी कि हमारे यहाँ पे मेजरली जो है वो Canal Irrigation ही देखने को मिलती है। मेजर सोर्स ऑफ इरिगेशन हमारा जो है वो Canal Irrigation है। यानी कि आप ये बोल सकते हो कि हमारे जम्मू कश्मीर और लद्दाख को भी हम यहाँ कंसिडर करेंगे, बेशक सेपरेट यूटी है बट हम यहाँ पे इसको लद्दाख को भी पढ़ेंगे। अच्छा, तो मैंने वही चीज़ बोली कि मेजर सोर्स ऑफ इरिगेशन जो है हमारा वो Canal Irrigation है, क्योंकि हमारे यहाँ पे मेजरली जो है वो कैनाल्स वगैरह बनाई गई हैं और उन्हीं कैनाल्स के थ्रू ही हम वाटर जो है वो प्रोवाइड करते हैं हमारी क्रॉप्स को और प्लांट्स को। ठीक है, तो यहाँ पे ये देखेंगे Canal Irrigation के बारे में देखेंगे। फिर उसके बाद हम चलेंगे इंपॉर्टेंट कैनाल्स देख लेंगे हमारे Jammu & Kashmir की। उसमें पहले हम डिस्कस करेंगे जम्मू की कैनाल्स देखेंगे, फिर कश्मीर की देखेंगे, फिर लद्दाख के बारे में हल्का सा देख लेंगे। ठीक है, अच्छा, जम्मू की कैनाल्स की मैं बात करूं, हम देखेंगे Ranbir Canal के बारे में, Pratap Canal के बारे में, दूधर Canal के बारे में, कठुआ Canal के बारे में, Ravi - Tawi River Complex के बारे में, Ravi Canal के बारे में। ठीक है, फिर एक एक करके इन सबको हम लेंगे और अच्छे से इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, फिर आगे चलते हैं और क्या आगे, हाँ, फिर आता है हमारा कश्मीर रीजन। कश्मीर रीजन में हम देखेंगे ज़मींदारी कैनाल के बारे में देखेंगे, फिर हम गवर्नमेंट कंस्ट्रक्टेड कैनाल के बारे में देखेंगे। ठीक है, अब गवर्नमेंट कंस्ट्रक्टेड कैनाल नाम से पता चल रहा है गवर्नमेंट के द्वारा बनाई जाती है, और ज़मींदारी कंस्ट्रक्टेड कैनाल लोकली फार्मर्स के द्वारा बनाई जाती है, कंस्ट्रक्ट की जाती है फार्मर्स के द्वारा और मेंटेन भी फार्मर्स के द्वारा ही की जाती है। ठीक है, अच्छा, फिर उसके बाद हम देख लेंगे कश्मीर में हमें Martand Canal देखने को मिलती है, जनागीर Canal देखने को मिलती है, तो इसको भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद लद्दाख के बारे में हल्का सा हम ओवरव्यू ले लेंगे इरिगेशन के बारे में। ठीक है, तो ये था हमारा पूरा एक ओवरव्यू। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पूरा डिटेल में देखते हैं, इसे डिस्कस करते हैं। ठीक है, चलो देखो, पहले हम बात करें इरिगेशन होता क्या है। इरिगेशन देखो यहाँ पे ये चीज़ लिखी हुई है कि आर्टिफिशियली, अ, मीन ऑफ वाटरिंग, यानी कि जो आर्टिफिशियल, अ, वे में आप पानी प्रोवाइड करते हो क्रॉप्स को, प्लांट्स को। क्यों? क्योंकि आपको पता है रेनफॉल, अ, की हमें जब कमी देखने को मिलती है तो हमें क्या चाहिए, पानी तो हमें हमारे क्रॉप्स को, प्लांट्स को तो देना है ना, तो इरिगेशन तो उनकी करनी है। तो अब रेनफॉल पे हम डिपेंडेंट थे, बट रेनफॉल उतनी ज़्यादा नहीं हो रही, तो फिर हमें आर्टिफिशियली पानी जो है वो प्रोवाइड करना पड़ेगा हमारी क्रॉप्स को, हमारे प्लांट्स को। तो वो बेसिकली क्या होता है, उसी को ही हम बोलते हैं इरिगेशन। अच्छा, अब हम बात करें हमारे जम्मू एंड कश्मीर में जो इरिगेशन देखने को मिलती है, तो हम ये बोलेंगे मेजरली जो हमें इरिगेशन यहाँ पे देखने को मिलेगी वो कैनाल्स के थ्रू देखने को मिलती है, ठीक है। ये आप लोग, अ, जानते हो कि हमारी मेजरली यहाँ पे जो है वो जे एंड के में जो है वो कैनाल्स वगैरह जो है वो बनाई गई हैं और इन्हीं कैनाल्स के थ्रू ही जो है हम पानी जो है वो प्रोवाइड करते हैं हमारी क्रॉप्स को, हमारी, अ, हम प्रोवाइड करते हैं हमारी क्रॉप्स को और हमारी प्लांट्स को, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करते हैं जैसे कि, अ, इरिगेशन कितनी तरह की होती है। एक होती है जी Canal Irrigation, एक होती है जी Well Irrigation, एक होती है जी Tank Irrigation. यानी कि कैनाल्स जो है उनके थ्रू हम पानी प्रोवाइड करेंगे या इरिगेशन करेंगे या इरिगेट करेंगे हमारी फील्ड को। वेल्स के थ्रू हम अपनी फील्ड्स को जो है इरिगेट करेंगे, क्रॉप्स को पानी देंगे, प्लांट्स को पानी देंगे टैंक्स के थ्रू, ठीक है। बट मैंने आपको वही चीज़ बोली, मेजरली हमने यहाँ पे कैनाल्स वगैरह बनाई हुई है, तो 93.25% हमारा जो पानी, अ, आर्टिफिशियली जो प्रोवाइड किया जाता है प्लांट्स को, क्रॉप्स को, वो बेसिकली कैनाल्स के थ्रू किया जाता है। फिर सेकंड नंबर पे हम देखते हैं 1.33% बड़ा ही कम हमें जो है वो, अ, वेल्स के थ्रू पानी हम प्रोवाइड करते हैं, Well Irrigation बड़ा ही कम देखने को मिलता है हमारे जे एंड के में, और Tank Irrigation तो उससे भी कम देखने को मिलता है, ठीक है, 0.86%। अच्छा, अब हम बात करें Canal Irrigation की, तो मैंने आपको वही चीज़ बोला कि Canal Irrigation जो है मेजर सोर्स है हमारा इरिगेशन का कैनाल्स के थ्रू। तो हमारे जितने भी तीनों रीजन्स हैं, ज-, आप देख सकते हो जम्मू कश्मीर, लद्दाख, लद्दाख को भी यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे, बेशक सेपरेट एक यूटी है, बट पहले तो जे एंड के का ही पार्ट था ना, तो इसलिए इसको भी हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, तो मैंने क्या बोला, मेजर जो सोर्स ऑफ इरिगेशन है वो कैनाल है। जम्मू में भी आपको अच्छी खासी कैनाल देखने को मिलती है, कश्मीर में भी और लद्दाख में भी छोटे मोटे आपको जो है वहाँ पे मायूर्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। बड़ी कैनाल्स तो वहाँ पे नहीं होती क्योंकि वहाँ पे एक, अ, रॉकी टेरेन है, तो वहाँ पे, अ, डिगिंग करना जो है बड़ा डिफिकल्ट है। कैनाल्स बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, डिग करना पड़ता है, तो वहाँ पे करना बड़ा डिफिकल्ट है, तो इसलिए वहाँ पे जो है वो छोटी-छोटी जो है वो कैनाल्स बनाई गई हुई हैं और उन्हीं कैनाल्स को वहाँ पे लोकली क्या बोला, अ, बोला जाता है, मायूर्स, ठीक है। तो हम देखेंगे, इसको भी देखेंगे अच्छे से। अच्छा, अब पहले हम, अ, डिस्कस कर लेते हैं इंपॉर्टेंट कैनाल्स, अ, जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। तो जम्मू एंड कश्मीर पहले हम जम्मू देखेंगे, फिर कश्मीर देखेंगे, फिर हम लद्दाख देखेंगे। अच्छा, पहले हम जम्मू देख लेते हैं। जम्मू की इंपॉर्टेंट कैनाल्स देख लो, Ranbir Canal, Pratap Canal, Dudar Canal, Kathua Canal, Ravi Tawi Irrigation Complex, फिर Ravi Canal. तो पहले हम Ravi Canal के बारे में देख लेते हैं। अब Ravi Canal जो है इसकी जो लेंथ है इस Canal की लेंथ जो है वो 76 किलोमीटर है, पहली बात। दूसरी बात हम ये बोलेंगे कि ये जो Ravi Canal है, ठीक है, ये बेसिकली जो हम बोलेंगे कि Ravi रिवर जो है वहाँ से उसके राइट बैंक से इस Canal को जो है वो लिया गया है, या फिर आप ये बोल सकते हो ये अगर Ravi रिवर जा रही है, ठीक है, ये क्या जा रही है, ये अगर Ravi रिवर जा रही है, ठीक है, तो रिवर का फ्लो आपका इस तरफ देखने को मिल रहा है, ठीक है, इस तरफ देखने को मिल रहा है। तो हम ये देखेंगे इसका जो राइट बैंक होगा वो बेसिकली इस तरफ को होगा, तो यहीं से ही जो है वो Canal निकाली गई है, ठीक है, और जिस Canal का नाम क्या है जो कि आप देख सकते हो Ravi Canal. और बेसिकली ये जहाँ से निकाली गई है तो आप देख सकते हो कि शाहपुर कंडी यहाँ से बेसिकली जो है इसको निकाला गया है और ये फ्लो कर रही है, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि ये जो Ravi Canal ऐसे एम्बिशियस प्रोजेक्ट हमारा बनाया गया जिसको आपको जा-, आप, आपको पता होगा गार्लैंड Canal प्रोजेक्ट। बेसिकली हम ये बोलेंगे कि ये जो हमारी Ravi Canal है ये पास करती है हमारी जो भी हमारे most of the arid land होंगे हमारे at the foot hills of Kandi belt between Lakhanpur and Vijaypur, ठीक है, along the national highway in Kathua and Samba district, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे हमारी अ, दो, अ, दो कैनाल्स हमें यहाँ पे जो है वो, अ, देख, अ, दो कैनाल्स हमारी ऐसी हैं जो बेसिकली हम ये बोलेंगे जो, अ, अ, हम ये बोलेंगे कि, अ, तवी Canal देख लो, Ravi Canal देख लो, ये दोनों Canal जो है कहाँ पे जाके मिलती हैं, हम बोलेंगे, अ, रामगढ़ सांबा डिस्ट्रिक्ट में आके जो है ये मिलती हैं, ठीक है। दो कैनाल्स ऐसी हैं जो रामगढ़ के सांबा डिस्ट्रिक्ट में आके मिलती हैं। अच्छा, ये तो हो गया, देखिए हमने देख लिया, अ, Ravi Canal के बारे में। अब नेक्स्ट देख लेते हैं Ranbir Canal के बारे में। अब Ranbir Canal की हम बात करें तो हम ये बोलेंगे कि, अ, चिनाब रिवर के लेफ्ट बैंक से बेसिकली इसको निका-, निकाला जाता है और हम ये बोलेंगे ड्रॉन आउट की गई है, टेकन आउट लिया गया है, मतलब कि कहाँ से, अखनूर डिस्ट्रिक्ट से निकाली गई है इस Canal को। अच्छा, फिर उसके बाद हम बात करें कि इसको अखनूर, अ, जो हमारा जम्मू है वहाँ से इसको जो है निकाला गया है और ये नेशनल हाईवे जो है यहाँ से पास करती हुई Canal जो है वो जाती है और तवी रिवर को जो है वो क्रॉस करती हुई जाती है और लेटर जो फ्लो करेगी किसमें ये, अ, आर एस पुरा से फ्लो करती हुई जाती है। और इसकी जो टोटल लेंथ है इस Canal की वो आप देख सकते हो 60 किलोमीटर्स की टोटल लेंथ है, ठीक है। बाकी आप देख सकते हो यहाँ पे मैं थोड़ा पिक्चर बनाई हुई है, इससे थोड़ा आपको क्लैरिटी और मिल जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हो ये हमारी चेनाब रिवर जा रही है जो ब्लू कलर से मैंने मार्क किया हुआ है। तो उसके बाद आप देख सकते हो वाइट कलर की जो है ये आपकी यहाँ से निकली, अ, Ranbir Canal, यहाँ से इसको ड्रॉ किया गया है, निकाला गया है। और जहाँ से निकाला गया है ये जो पर्टिकुलर पॉइंट है अखनूर डिस्ट्रिक्ट, यहाँ से निकाला गया है और ये पास करती हुई जा रही है। ये जो आपको ब्लू कलर का दिख रहा है ना शेडेड, ये क्या है, नेशनल हाईवे। तो नेशनल हाईवे से जो है वो क्रॉस करती हुई जा रही है आगे, फिर तवी रिवर से भी जो है वो क्रॉस करती हुई जा रही है, फिर फाइनली जो है वो फ्लो करती है कहाँ को, आर एस पुरा को जाती है। और टोटल लेंथ कितनी बनाती है ये पूरी Canal, 60 किलोमीटर की, ठीक है। बाकी हम बात करते हैं इरीगेट करती है हमारी जम्मू की फील्ड्स होगी, आर एस पुरा की होगी, अखनूर की फील्ड्स हैं, ठीक है। यहाँ पे इरीगेशन जो है ये प्रोवाइड करती है। बाकी आप ये देख सकते हो कि small, hydro electric power station भी जो है वो बनाया गया है जो कि 600 किलो वाट का है, ठीक है, इसी रिवर पे ही।
अच्छा सॉरी इस केनाल पे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम Pratap Canal की बात करते हैं। Pratap Canal की अगर हम बात करें तो हम ये बोलेंगे कि चिनाब रिवर जो है उसके राइट बैंक से इस केनाल को जो है वो निकाला गया है और निकाला भी जो गया है देवीपुर अखनूर जो है वहाँ से इसको निकाला गया है और इस पूरी केनाल की जो लेंथ है वो हमारी 36 किलोमीटर बन जाती है और इरीगेट करती है हमारी खोर, जोड़ियाँ, हमीदपुर और सिद्धट रीजन जो है हमारे बेसिकली यहाँ पे जम्मू, यहाँ पे इरीगेशन जो है ये प्रोवाइड करती है। नेक्स्ट आ गया हमारा फिर दूदर केनाल, ठीक है। दूदर केनाल की अगर हम बात करें तो बेसिकली हम ये बोलेंगे दूदर नाला जो है वहाँ से इस केनाल को जो है वो निकाला गया है और टोटल लेंथ जो है वो कितनी है, 13 किलोमीटर की, ठीक है, उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलती है। फिर हम बात करते हैं कि कठुआ केनाल की बात करते हैं और ये Ravi रिवर जो है यहाँ से जो है इसको निकाला गया है और जहाँ से निकाला गया पर्टिकुलर पॉइंट हम बात करें माधोपुर से इसको निकाला गया है और हम ये बोलेंगे इस केनाल की जो लेंथ है 36 किलोमीटर की इसकी लेंथ है और इरीगेट करती है जो भी एरियाज़ हमारे जो है आ, हम बोलेंगे जो हमारे उज्ज रिवर के लेफ़्ट में जो है वो लोकेट करते हैं उन सारे एरियाज़ को जो है ये क्या करती है, इरीगेट करती है, ठीक है। तो अभी अच्छा अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं Ravi - Tawi Irrigation Complex, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करें तो हम ये बोलेंगे बेसिकली एक प्रोजेक्ट है जिसका main objective, main goal, main aim क्या है, यही कि कनेक्ट करना है जी हमारी वाटर जो है, एक Ravi रिवर देख लो और हमारी तवी रिवर होगी, इन दोनों के पानी को जो है वो कनेक्ट करना है और इसका जो है वो यूज़ करना है इरिगेशन पर्पसेस के लिए। जैसे कि वो हमारे जम्मू रीजन की कंडी एरियाज़ हो गए, प्लेन एरियाज़ हो गए, यहाँ पे बेसिकली इरिगेशन जो है वो किया जाए। फिर हम बात करते हैं कि ये जो प्रोजेक्ट है, अच्छा ये जो प्रोजेक्ट है बेसिकली यहाँ पे ये प्रोजेक्ट कंप्राइज करता है दो केनाल। एक तो मैंने आपको बताया तवी लिफ्ट केनाल, ठीक है, तवी लिफ्ट केनाल जो है ये बेसिकली ये हमारी केनाल जो है ये कहाँ से निकाली गई है, तवी रिवर जो है हमारी left bank of Tawi river, यहाँ से इस केनाल को जो है वो निकाला गया है। और पर्टिकुलर हम बात करें नियर द बहू फोर्ट, और इस पॉइंट पे हमें देखने को मिलता है कि वाटर जो है हमारा तवी रिवर का वो थ्री मीटर की हाइट पे जो है वो उसको रेस किया जाता है बाय the lift lift pump, ठीक है। फिर एंड then उसके बाद हम बोलेंगे इसी पानी को जो है वो फीड करवाया जाता है मेन केनाल जो है हमारी उसके अंदर, ठीक है। और इस जो पूरी मेन केनाल है उसकी लेंथ कितनी है, two twenty eight point eight kilometre. तो मैंने आपको क्या बताया, एक बार फिर से मैं बता देता हूँ। मैंने आपको यही चीज़ बोला कि हमारा जो Ravi - Tawi Irrigation Complex है बेसिकली इस प्रो, प्रोजेक्ट का मेन ऑब्जेक्टिव, मेन गोल यही है कि हमारे जो Ravi रिवर हो गया और तवी रिवर जो है इसके दोनों पानी को जो है वो कनेक्ट करना है और उसी कनेक्ट वाला पानी जो होगा ठीक है, जो मिक्स पानी है उसी का फिर यूज़ किया जाएगा इरिगेशन पर्पसेस के लिए, जो हमारे जम्मू रीजन्स के हमारे कंडी एरियाज़ आते हैं, प्लेन एरियाज़ आते हैं। फिर हम हम बात करते हैं ये जो प्रोजेक्ट है इसमें दो कैनाल्स आपको देखने को मिल रही हैं। एक आ गई तवी लिफ्ट कैनाल, ठीक है, पहली कैनाल जो हमारी तवी लिफ्ट कैनाल उसमें यही है कि जो तवी रिवर है उसके लेफ्ट बैंक से इस कैनाल को जो है वो निकाला जाता है। और हम बात करें नियर द बहु फोर्ट, वहाँ से इसको निकाला जाता है। और ये basically at this point water of Tawi river is raised, हम ये बोलेंगे जहाँ से इसको निकाला जा रहा है इसी पानी इसी पॉइंट पे हम बोलेंगे कि तवी रिवर जो है इसकी हाइट को जो है वो रेज़ किया जाता है, थ्री मीटर तक इसकी हाइट को रेज़ किया जाता है लिफ्ट पंप के थ्रू, ठीक है। अगर आप वहाँ पे गए होंगे बहु बहु फोर्ट, वहाँ पे आपने चीज़ देखी भी होगी। तो थ्री मीटर की हाइट तक इसको जो है वो रेज़ किया जाता है लिफ्ट पंप के थ्रू और फिर उसी पानी को जो है वो फीड करवा दिया जाता है मेन केनाल के अंदर, ठीक है, जिसकी लेंथ कितनी है मेन केनाल की हम बोलेंगे twenty eight point eight kilometre. अच्छा, ये हमने देख लिया। <clears throat> नेक्स्ट आप देखते हैं हम कश्मीर की देखते हैं, कश्मीर की बात करते हैं। अब कश्मीर में दो केनाल्स है, एक आपकी आपकी ज़मींदारी केनाल, दूसरी आपकी आ गई गवर्नमेंट कंस्ट्रक्टेड केनाल। अब ज़मींदारी केनाल जो है यहाँ पे आपको दो देखने को मिलती है, जैसे कि एक Martand Canal है, दूसरी जनागिर केनाल है, ठीक है। अगर मैं ज़मींदारी केनाल की बात करूँ, लोकली इसी केनाल को क्या बोला जाता है, कुल्स बोला जाता है वहाँ पे। और हम ये बोलेंगे इसी केनाल को कंस्ट्रक्ट और मेंटेन किया जाता है फार्मर्स के द्वारा। और टोटल इतनी केनाल कितनी हमारी ये ज़मींदारी केनाल हम बोलेंगे ट्वेंटी एट ट्वेंटी सेवन, यानी कि two thousand eight hundred twenty seven इतनी केनाल्स हमारी। और उसमें से भी हम बात करें टू फिफ्टी नाइन जो है उसका यूज़ किया जाता है इरिगेशन के, इरिगेशन और फ्लड कंट्रोल के लिए, किसके द्वारा, इरिगेशन फ्लड कंट्रोल डिपार्टमेंट के द्वारा, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कि दो फेमस केनाल हमारी जो कश्मीर कश्मीर में जो हमें दो फेमस केनाल जो है वो देखने को मिलती है, Martand Canal और जनागिर केनाल। अब Martand Canal की मैं बात करूं तो Martand Canal जो है हमारी one of the oldest canal हमारी जे एंड के की, और इसको कंस्ट्रक्ट ओरिजिनली किसके द्वारा किया गया था, the great king of Kashmir Lalit Aditya के द्वारा इसको बनाया गया था। फिर उसके हम बात करते हैं सब्सिक्वेंटली फिर उसको आगे जो है जो रूलर्स आते हैं उसको उनके द्वारा इसको जो है वो मेंटेन जो है वो किया जाता है, उसको एक्सटेंड किया जाता है इसी केनाल को। अच्छा, फिर हम बात करते हैं कि ये जो हमारी केनाल है ये लेफ्ट बैंक जो हमारा लिद्दर रिवर, ठीक है, एट गणेशपुर, वहाँ से इस केनाल को जो है वो ड्रा आउट किया गया, निकाला गया है। और हम ये बोलेंगे कि इस केनाल की जो टोटल लेंथ है वो हमारी 50 किलोमीटर की है और इरीगेट करती 9500 एकड़ ऑफ लैंड। और ये जो केनाल है ये टर्मिनेट ख़त्म होती है कहाँ जाके, Martand करेवा में जाके, जो कि अनंतनाग में लोकेटेड है। और इसी Martand करेवा पे ही जब टर्मिनेट हो रही है, ख़त्म हो रही है, इसी के ही नाम पे हमने इस केनाल का नाम रख दिया हुआ है Martand Canal. नेक्स्ट देखते हैं हमारी जनागिर Canal. जनागिर Canal की बात करें तो इसको कंस्ट्रक्ट किया गया है ज़ैन उब ज़ैनु आबदीन के द्वारा फिफ्टीन सेंचुरी में। और हम ये बोलेंगे कि इसको इरीगेट करती है हमारी जनागिर जो है, यहाँ की फील्ड्स को इरीगेट करती है जो हमारे बारामूला डिस्ट्रिक्ट में जो है वहाँ पे लोकेटेड है, तो वहाँ की फील्ड्स को जो है ये क्या करती है, इरीगेट करती है। फिर हम बात करते हैं कि ये केनाल जो है ये निकाली गई है, ड्रा आउट की गई है from the left bank of Madhumati river.
ठीक है। तो मधुमती रिवर जो है बेसिकली ट्रिब्यूटरी है झेलम रिवर की, तो ये झेलम रिवर की ट्रिब्यूटरी है। तो ये कहाँ से निकली है, अ, सोनावड़ी नाम की जगह जो है यहाँ से बेसिकली इसको निकाला गया है और इसकी टोटल लेंथ जो है 47 किलोमीटर है और ये इरीगेट करती है 13,300 एकड़ ऑफ लैंड, ठीक है। तो ये कश्मीर के बारे में हो गया। अब नेक्स्ट देख लेते हैं हमारा लद्दाख। लद्दाख की अगर हम बात करें तो हम ये बोलेंगे कि लद्दाख का जो है रॉकी टेरेन है, ठीक है। तो रॉकी टेरेन के कारण हम ये बोलेंगे डिफ़िकल्ट हो जाता है हमारे लिए कि यहाँ पे Canal की डिगिंग करना, ठीक है। तो वहाँ पे आपको पता है रेनफॉल की भी बड़ी जो है वो किल्लत है, रेनफॉल इतनी ज़्यादा वहाँ पे नहीं है। तो वहाँ पे जब, अ, हमें, अ, क्रॉपिंग, अ, मतलब कि वहाँ पे जब हमें, अ, कल्टीवेशन करनी होगी क्रॉप्स की तो बड़ा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। वहाँ पे, अ, पानी वगैरह क्रॉप्स को, प्लांट्स को पहुँचाना होगा, मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए छोटी मोटी कैनाल्स हमें जो है वहाँ पे जो है वो चाहिए। तो इसलिए वहाँ पे हम बोलेंगे लद्दाख जो है वो डिपेंडेंट होता है वहाँ की छोटी कैनाल्स के ऊपर, और वहाँ पे लोकली उन्हीं छोटी कैनाल्स को क्या बोला जाता है, मायूर्स, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, अ, लद्दाख के बारे में भी, और हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया हमारा irrigation of Jammu and Kashmir, ठीक है। तो यहीं से लेक्चर हमारा कंप्लीट होता है। मिलते हैं, अ, नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you and bye.